हेलो एवरीवन, आज की recipe बहुत ही फटाफट से बनने वाली है, बिना गैस के बनने वाली है। आज मैं लेके आई हुई मज़ेदार सी, चटपटी सी, तीखी सी स्प्राउट वाली चटनी। जी फ्रेंड्स, धनिया बहुत महंगा हो रहा है मार्केट में, आ भी कम रहा है और चटनी हमें बनानी है तो क्यों ना एक नया तरीका लाया जाए जिससे हमारी चटनी मज़ेदार सी बने और फटाफट बन भी जाए। तो आज मैंने उसी के लिए बनाई है ये ग्रीन मूंग दाल की स्प्राउट वाली चटनी, जो बहुत ही मज़ेदार है और कोई इसे पहचान भी नहीं पाएगा ये चटनी किसकी है। तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा और पूरे देखिएगा। चलिए देखते हैं। राधे राधे दोस्तों, नमस्कार। Babita'S Kitchen में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। आज की recipe स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगी वीडियो को पूरा देखिएगा। छोटी सी वीडियो सिर्फ पाँच साढ़े पाँच मिनट की, तो बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा। और एकदम नई तरीके की आज मज़ेदार सी स्पाइसी सी मैं आपको चटनी बनाना दिखाऊंगी जो बहुत ही यम्मी बनेगी और बिना, अगर आपके यहाँ धनिया नहीं है, पुदीना नहीं है तो फिर भी आप बना सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो को तरफ पूरे देखने के लिए किस तरह से बनाइए। तो रिक्वेस्ट है वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा। आज जो मैं चटनी बना रही हूँ वो बना रही हूँ मैं हरे मूंग के स्प्राउट से। जी फ्रेंड्स, ये स्प्राउट्स की मूंग मैं चटनी बना रही हूँ जो बहुत ही मज़ेदार सी बनेगी और बिना धनिया पुदीने की भी आप बना सकते हैं। उसके लिए मैंने लिया एक कटोरा स्प्राउट, एक आधी चम्मच जीरा, वन फोर्थ लिया है अजवाइन, नमक स्वाद के अनुसार और थोड़ी सी रेड चिली। यहाँ मैंने थोड़ा सा इसमें धनिया डाला है, ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते डालिए, वरना आप बिना उसके भी बना सकते हैं। साथ में लिए छोटी छोटी मिर्चें, तो चार से पाँच मिर्चें और थोड़ा सा अदरक और ये दो टमाटर टेस्ट के लिए। हरी मिर्चें तीखी हैं फिर भी मैंने ज़रा सा इसमें रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ। सबसे पहले मैंने इसमें स्प्राउट डाल दिया और ये ज़रा सा स्प्राउट मैं बचा लिए हैं, वो आपको आगे बताऊंगी कि क्यों बचाए थे, तो इसलिए कह रही वीडियो को पूरा देखेगा। अब ये धनिया मैंने धो के इसको काट के डाल दिया है क्योंकि धनिया बहुत मिट्टी वाला आ रहा है, तो इसलिए मैंने इसे अच्छी तरह धो लिया है और इसे कट कर लिया है ताकि फटाफट से ईज़िली पिस जाए। अब ये जो हरी मिर्चें इनको भी मैं छोटा काट के इसमें डाल दूँगी ताकि पीसने में आसानी रहे और एकदम फटाफट से हमारी चटनी रेडी हो जाए। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो और हरी मिर्चें डाल सकते हैं। मैंने इसमें सिर्फ चार छोटी हरी मिर्चें डाली हैं। अदरक को भी बिल्कुल बारीक बारीक काट के डाल देंगे, इससे इसमें फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा। और अभी नवरात्र स्टार्ट होने वाले हैं तो उसके लिए भी एक मज़ेदार सी recipe, हर कोई चीज़ बनाएंगे तो उसके साथ आप खा सकते हैं। इसलिए मैं इसमें लहसुन और प्याज बिल्कुल भी नहीं यूज़ करूँगी, सिर्फ अदरक ही डाला है क्योंकि नवरात्रों में हम अदरक खा सकते हैं। और टमाटर को भी थोड़ा बारीक काट के डाल देंगे। और हाँ जी, अगर आप ये नवरात्रों के लिए बना रहे हैं तो उसमें आप सेंधा नमक डालिएगा, जीरा, अजवाइन, नमक, मिर्ची सब ऐड कर लेंगे। साथ में ऐड करेंगे इसमें हम बिल्कुल थोड़ा सा पानी और इसको पीस लेंगे।
फ्रेंड्स, इसमें मैंने आपको काला नमक डालना भूल गया तो मैंने डाला है, इसलिए प्लीज़ हाफ़ टेबल स्पून काला नमक भी डालेगा। और देखिए, जब इस तरह से हो जाएगा, आपका पिस जाएगा, तब हम इसके अंदर खोल के इसके अंदर थोड़े से बर्फ़ की ऐड करेंगे। बर्फ़ से इसका कलर बिल्कुल ख़राब नहीं होगा और सेम ऐसे ही कलर रहेगा। एक्चुअली क्या होता है, जब हम मिक्सी पीसते हैं बार बार यूज़ करते हैं तो इसका कलर चेंज हो जाता है, क्योंकि वो गर्म हो जाती है। इसलिए हम इसमें बर्फ़ ऐड करेंगे और देखिए कितनी मज़ेदार सी एकदम फाइन सी पिस चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे। देखा कितनी मज़ेदार सी स्प्राउट की चटनी हमने बनाई है, रेडी करी है। इसको आप चाहे दही बल्ले के साथ खाएं, पकौड़ों के साथ खाएं, या जो भी आप डिश बना रहे हैं उसके साथ आप यूज़ कर सकते हैं। अब ये ऊपर से मैं स्प्राउट उसमें मिक्स कर दूँगी, इसलिए मैंने ये स्प्राउट्स बचाए थे, उसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। इससे पता चलेगा कि हमने इसमें स्प्राउट की चटनी बनाई है, इसलिए मैं इसमें ज़रा से स्प्राउट ऊपर से डाल दिए हैं और इसको सर्व कर लेंगे। ये आप ऐसे स्टोर करके इसे रख सकते हैं, पंद्रह से बीस दिन में भी ख़त्म ख़राब नहीं होगी। आप फ्रिज में कंटेनर में पैक करके रख दीजिए। जब भी आपको खाना हो तो क्या करना है, कैसे खाना है, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। और इसको बस याद रखिएगा, एयर टाइट कंटेनर को अच्छी तरह साफ़ करके ही डालना है। जब आप इसको यूज़ करना चाहें तो आप इसको ले लीजिए, दो से तीन चम्मच हम चटनी के, और फिर हम इसमें डालेंगे फेंटा हुआ दही। अच्छा तरह दही को फेंट के एक चम्मच दही मिक्स कर लेंगे और अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। इस तरह से आप इसको अगर सर्व करते हैं तो ये बहुत ही यम्मी बनती है। इतना ही फ्लेवर इतना और इन्हेंस होगा इससे और एकदम मार्केट जैसी लगेगी। देख रहे हैं ना कलर वगैरह, इसका बिल्कुल मार्केट जैसी चटनी लग रही है और बहुत ही टेस्ट इसका और ज़्यादा बढ़ता है। या फिर आप इसको तड़का भी लगा सकते हैं, जैसे ही आप खाना चाहें लेके इसमें तड़का डाल के आप खा सकते हैं। इसलिए मैं इसको ऐसे दिखा रही हूँ, मैंने इसको ऐसे स्टोर करके रख लिया है। जब भी खाना होगा इसमें या तो दही मिला के खाइए या फिर इसको तड़का डाल के खाइए। तड़का का मतलब थोड़ा सा तेल के अंदर हल्का सा जीरा डाल लीजिए या फिर आप इसमें रेड चिली, जो साबुत वाली लाल मिर्ची होती है, उसको टुकड़े करके डाल सकते हैं। बहुत ही अच्छी लगती है। वीडियो अच्छी लगी तो like share कमेंट जल्दी से कीजिए। ढेर सारा प्यार कीजिए, इस वीडियो को प्यार दीजिए, इसको ज़्यादा ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय। जब तक अपना।